आज हम लोग प्लास्टिक मनी के बारे में समझते हैं जिसमें ATM आता है, ATM को basically credit card और debit card में divide करते हैं, इनमें क्या आंतर होता है, और ATM पर लिखते होंगे, visa, mastercard या रूपे लिखा होता है, इनमें से कौन सा better होता है, और भारत सरकार ने और RBI ने किस नियम के ताथ, mastercard को नए card इसू करने पर बैन लगा दिया है, देखे, ATM जो हता है, इसका पूरा नाम होता है, automated trailer machine, इसकी खोज 1967 में इंग्लाइन में की गई थी, लेकिन खोज करता का नाम था, John Sephard Boren, इनका जनम 1925 में भारत के Megalair राजिके C-Long में इनका जनम होता है, तो इनके खोज करता, अगर इ पैसा खुद के bank में जमा पैसे को निकालने का एक रास्ता होता है, और किसी भी टाइप की ATM में तो पैसा नहीं होता है, हमारे account में रहता है, account में खर्तम ATM किसी काम का नहीं रहता है, पहले जमाने में क्या था, कि पैसा निकालने के लिए आपको bank में जाना पड़ता था, व इसमें प्रोसीड करने में काफी लंबा टाइम लगता था चेक से तो काफी लंबा टाइम हो जाता था और संडे के दिन ऑफिसियली बैंक बंद रहते हैं छुटियों के दिन तेवार के दिन रात के टाइम पे तो आप इसे 24 घंटे नहीं पैसा निकाल सकते थे तो इसी के लि लेगा जितना बैंक देगा वहाँ पर तो इससे काफी अच्छा सिस्टम काम करने लगा यहां पर इसे बैंक जो हमें ATM कार्ड देती उस पर डेविट कार्ड लिखती है तो डेविट कार्ड हमारे पैसे निकालने का एक बहुत सूपर फास्ट माध्यम हो गया यह दिन रात तो इससे 24 घंटा और 7 दिन निकाल सकति इंती 165 दिन आप इससे पैसे निकाल सकते तो यह काफी अछा फैयदा हो गया इसमें भी अम उतना ही पैसे निकाल सकते और उस पर debit ही देता है, वो credit card आपको नहीं देता है, credit card लेने के लिए कुछ आपको terms and condition होते हैं, उसको fulfill करेंगे, तभी मिलता है, debit card जादे secure माना जाता है, credit card के तुल्ला में, क्योंकि debit card पर आप देखेंगे, कई security होती है, 16 अक्षर का तो पहले इसका आपका ATM card number होता है, फिर उस पर expiry date ये पता होना चाहिए, पीछे जो होता है, card verification value यानि CVV number, एक sticker sat के उस पर तीन अच्छर लिखा रहाता है, ये security label जो ह पीन की जरूवत होगी, जो आपको memorize करके रखना पड़ता है, याद करके, तो आप ही को पता है, तो पीन जब तक नहीं डालेंगे, पैसा नहीं निकलेगा, लोग पैसवा निकालने के बाद ना, इंडिया में क्या करते हैं लोग ना, वो cancel button हो पैसवा निकाल लेंगे, कोई डर्धी की बात नहीं होती है, अब देखें, मान के चलिए, वो इंसान आपका ATM में लिया है, इसको ATM में जाके कहता है, वो pin को सोचता है, change कर दे, forget pin करके, वो change करना चाहेगा, तो फिर उसके लिए भी रास्ता है, कि जो आप अपने bank में mobile number दियोंगे, उसी mobile पर one time password य credit card को समझते है, credit card क्या चीज है, पहले के जमाने में हमें loan लेने के लिए, अपने रिस्तेदार, या फिर उचे दाम पर जो ब्याज पर देते हैं, लोग महीने का 5%, 10% वहां से लेना होता है, जबकि bank काफी सस्ता loan देती है, अब आपने गाउं में लीजेगा, 5% हर महीने ल लेगा, साल भर में 12-50% ले लेगा, और बैंक में जाएगा, तो 10-12% वह साल भर का लेती है, तो bank का loan काफी सस्ता होता है, लेकिन लेने में बहुत जमला होता है, 15-20 दिन लग जाएगा, अब आपको 50,000 रुपे की जरूवत है, एक ख़ते में आपको जरूवत है, तो आप से सबको सुल्जाने के लिए, एक ऐसा fast formula निकाला गया, कि हचाक से आपको क्या मिल जाए, लोन मिल जाए, करजा, तो हचाक से लोन देने वाले card को कहते है, credit card, इसमें आपका पैसा नहीं याद रखेगा, इस पैसवा लोटाना पड़ेगा, तो जो bank से जाके मांगते थे थ इस घंटा जाब चाहें वो लोन निकाल सकता है वहाँ पर, लेकिन इसमें भी लोन की लिमिट होती है, शुरुआत में कम लिमिट दिया जाता है, पचीस अजार का, धीरे धीरे उसको पचास अजार, एक लाग, दो लाग ऐसे करते करते, तीन लाग तक के आपको लिमिट को जरूल पर कि वो तीस दिन दे रही है, चालिस दिन, पैसे के एमाउंट पर भी डिपेंट करता है, जादे पैसा है या कम पैसा है, मत ओवर ओल तीस से चालिस दिन रहता है, कितना अच्छा है, मान के चली हमें पचास अजार की इमर्जेंसी में जरूद पड़ी, बैंक से लोन लेने जाएंगे, इस लगाएंगे, आपने रिस्तिदार से मांगेंगे, तो एछान थोप देगा, साहुकार से मांगे, तो 5% का बियाज मांगेगे, उससे अच्छा है, अगर मेरे पास क्रेडिट कार्ड है, धढ़ाक से निकाले, मन के चली हमको होस्पीटल में दिख अब इसकी कुछ अच्छा यहां समझते हैं, देखिए, credit card में हमें cashback अक्सर मिल जाते हैं, offer, या आप 100 रुपया का समान खरीजिए, 10 रुपया cashback मिल जाएंगे, तो debit card की तुलना में credit card पर जादे offer मिलते हैं, इसके साथ ही इस पे कुछ rewards points मिलते हैं, और अक्सर आइसे offer आत जाएंगे, कभी जहाज का ticket book करिएगा, 10 point मिल जाएंगे, तो ऐसे ऐसे point collect करके, अगर आपके पास 100 point हो गए, तो आपको तो 100 point खरीदने के लिए पैसे नहीं न देने पड़े, आप किसी और चीज को खरीदे थे, वो आपको यह चाह offer दिया था, अब जब यह collect हो गया, तो Amazon पर भी देखिया, कभी offer आता है, कि credit card पर लीजेगा, तो 5000 और चूट मिल जाएगा, डेविट card पर चूट नहीं मिलता है, साथ ही कुछ ऐसे भी चीजे होती है, जो जिसका payment केवल आप credit card से ही कर सकते है, वो डेविट card से पैसे ही नहीं लेते है, हाला कि ऐसे चीजे काफी कम होती है, लेकिन वहां restricted होती ही, तो यहां तो credit card का फायदा है, लेकिन main काम क्या होता है, credit card आपको भी घाणने के लिए दिया गया रहता है, बैंक चाती, बैंक को income आपके अपी से होता है, आप जितना loan लीजेगा, ब्यास दीजेगा, बैंक को पैसा हो जाएगा, वो credit card क कीजिए, बिलिंग कीजिए, कैस निकालने से बेटर है, उसी इंसान से पूछे कि भाईया तुमको कितना चाहिए, दो हजार लाओ हम, क्रेडिट काट से पेमेंट कर देते हैं, कैस निकालके दो हजार मत दीजिए, वरना कैस विड्रॉल पेनाल्टी चार्ज लगता है, पहला, दूसरी खराबी, अगर आपने इस से 30 या 40 दिन वाला लिमिट क्रॉस कर गया, क्रॉस करने के बाद बढ़ा हैवी इंट्रेस जोडता है सब इस पे, तीसरा खराबी, ये सेक्योर उतना नहीं होता है, जैसे आप मान लिजे, स्वापिंग करने गाए, 20,000 का समान खरीदे, तो आपको वो बिलिंग दिखा देगा, 20,000 का तो आप देख लिए, 20,000 है ना, अब इसमें आप स्वाइप कीजिए कार्ड को, और स्वाइप करने के बाद वो पैसा नहीं कटेगा, आपको इसमें पीन डालना पड एगा, पीन डालके आप कार्ड निकाल लिजी, आपका 20,000 काट गया, लेकिन पीन डालने की जरुवत केवल डेबिट कार्ड में है, क्रीडिक कार्ड में पीन की भी जरूवत नहीं परता खाली घचाक से सरकाई वो बिल काट लेता है, तो अगर आपका credit card गिर गिया कहीं, तो कोई भी पाएगा, तो सीधे जाएगा, कुछ shopping करके खचाक खचाक निकाल लेगा, तो आपका अगर credit card गाएब हो जाता है, तो इसको बहुत concerned के बाद है, इसलिए credit card को तुरत बंद करना चाहिए, डेविट card गाएब हो गया, तो पिन नहीं पता है, तो किसी काम का नहीं है, इसलिए आप देखेगा, डेविट card के तुल्ला में credit card को बंद करना या ब्लॉक करना काफी आसान होता है, इसके साथ ही आपके खर्च को बढ़ा देता है, जैसे मेरे debit card में अगर 10,000 र आक तक का तो बैंक के देदेगा, तो जहां 10,000 का खरीदना चाहिए, वहां अकसर आदमी 12,000 का खरीद लेता है, तो credit card वालों को देखेगा, इसका प्रचलन छोटे मीडिल सहर या गाउं में नहीं है, लेकिन दिली मुंबई जैसे सहरों में देखेगा, credit card वाले हमेशा, उ जिसका जॉब हो रहा है, या या यंग एस्टर को credit card देदो, अब वो credit card में जाएगा, उसको gift देगा, अब gift पहले क्या था, पापा पैसा नहीं भेजे है, बैंक में नहीं है, क्या करें, अब ही देखता है, अब ही देखता है, ससरा बर्थ दे आ गया है, credit card है, घचाक से ल ठोड़ रंग के चला इदम लाल भाव का हुगा, ठोड़, आप तो कहें कि बाह, आप इसको हम तीन हजार का gift देदेंगे, अब जान बुझ क्यों ठोड़ रंग है, उसको क्या जा रहा है आप, ठोड़ रंग ली हो, अब बताइए, अगर आपके पास debit card रहेगा, और debit card मे इसको क्रेडिट कार्ड, देखेंगे, ओई ससुरा, ठोड़ रंग ले है, धाक से credit card से लाओ, तुमको हम सौपिंग कर के देते हैं, तीन हजार रुपीया का, तो जो 500 रुपीया था तीन हजार, इसको क्या गया, दूसर रुपया का ठोड़ रंग ली, ठोड़ रंग ले के आजकल खर्चा कम हो रहा है, दूसरे जगा चक्कर है का, सचरीत नहीं हो का, आर बी आई के मसीन धाले है, का हो का है, इसलिए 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 मत पढ़िए, वरना credit card के चकर में बहुत जादे करजा हो जाएगा, फिर दिक्कत हो जाएगा, अच्छे से रही है, ड इसलिए इसलिए बेटर है कि अपने लाइफ पर ध्यान दीजिए, अपना करियर बनाईए, इस अब चीजों पर जादे ध्यान ने दे, आजकल तो सब्स्राइब फैसन हो गया है, टेडी बियर का फैसन, डेडी मिल का फैसन, डेरी मिल का फैसन, जादे तर जिसके पास टेडी बियर रहता है, देखिएगा, वो टेडी बियर जादे चांसे जए Mexico, खूद नहीं खरीदा होगा, वो कर दो लाइको नोई और गिफ्ट दिया होगा, जतना सब के पास टेडी बियर रहता है, अगर कोई लाड़का डेरी मिल्क खरीद रहा है तो जादे चांद से जाए कि वो खुद नहीं खाएगा, वो दूसरे को दे जाएगा, लड़की को लगता है कि डेरी मिल्क दे रहा है, अरे उस चुट्टा बहुत हुसियार है, उसको पता नहीं है कि अभी फंसेगी की नहीं, इसलिए वो इन्वेस्टमेंट कम करना चाहता ह सोचता है कि दोसे रुपया में पहले इन्वेस्टमेंट करके देखते हैं कि सेयर हमारी ओर आएगा कि नहीं, जब देखेगा, ओ हो ठीक ठाक आ रहा है, तो दस रुपया के चालीस वाला डेरी मिल, धीरे धीरे इन्वेस्टमेंट करता है, खेर हम लोग टॉपिक पर आते ह है प्लास्टिक मनी कह जाता है, अब इन क्रेडिट कार्ड हो या friendships हो है या ऐधियन पर आप इसके बैंक आपना नाम तो देखे होंगे, जैसे यहाasında Union बैंक है, अलग अलग बैंक हो है, जैसे highfounder 것 बैंक हो हो। दिखेग के बैंक है Mastercard 20% करके रखा है आपका ये रूपे कार्ड हाला कि रूपे अब देखिएगा तो रूपे का भी प्रचलन बढ़ गया लेकिन ये बहुत जादे जबरजस्त यूज में होते हैं आखिर ये क्या चीज है सम्द तो समझ ये क्या चीज शुरुआत में जब बैंक ATM कार्ड को इं जड़ दो लेकिन पहले नहीं था पहले जिस बैंक का ATM है उसी बैंक में वह काम करता था लेकिन जैसे जैसे पॉपूलेशन बढ़ा लोगों को बैंक से जोड़ा गया जंधन या जिना में तो पूरा लोगों को बैंक से जोड़ने की बहुत अच्छी कोशिश थी तो जब में बहुत भीड़ बढ़ने लगा तो पता चला कुछी को एमर्जेंसी में जरूरत है उसके पाइसबी आई के ATM देख रहा है सब्सक्राइब करें तो ऐसा पहले सिस्टम था मतलब एकदम शुरुवाती दोर में जब ATM की नहीं नहीं खोश थी तो एकसा होता क्यों था SBI में खोलवाया है मेरा नाम डेटा बर्थ मोबाइल नंबर मेरे अकाउंट में कितना पैसा है OTP वगरा सब SBI को पता है काड SBI नहीं दिया हम उसको कौच देंगे उसको पते नहीं मसीन कोईगा कौन हो भई हम नहीं पहचानते है तुमकों पता ही नहीं चलता था क्यों कि यह यह बैंक वाले एक ही रास्ता है कि यह अपना सारा समान PNB को बटाए अलग अलग बैंकों को को मतलब सारे बैंक अपने ग्रहक वारे में जनकारी सबatgeी बता दे यह पर इस तब भी तो पैसे निकल सकता है था वह पर इससे गहाटा क्या ओता था कि हर भैंक दूसरे बैंक के कस्टमर को चाहेगा फोल ले क्योंकि अगर उसको डाटा पता चल जाएगा अब मन के चली ICICI को पता चला गया SBI में सो सबसे अमीर आदमी पता चल जाएगा किसका पासा तो उसको फोन करेगा कासर हम आपको जादे सुभिधा देंगे है कि नहीं तो उसको डिस्टर्ब करने लगा नहीं देखते हैं फोन करके कहेंगे नमस्कार मैं जहरीली बोल रही हूं क्या मैं आपको काट लूँ तो आपको कहेंगे नहीं मत काटिए तो दिन बार फोन करके परसाम करते रहता है तो बैंक अपना डाटा दूसरे को नहीं देना चाहता है अब जब देंगे नहीं तो उपईशवा निकाले के देगा कई से तो इसी में काम आता है कार्ड नेटवर्क क्या है समझी धयान से औलग-अलग बैंक है मानके चलिए आप PNAB है SBI है ICI cosine है तो जितने भी बैंक है इं यो आपको ATM देते हैं तो उस बैंक को करते हैं CARD यशूवर अब इसमें CARD इस्यूवर में क्या होते हैं बैंक होते हैं, तो हर बैंक में, जैसे मेरा खाता मान के चलिए आप SBI में हैं, तो मेरी जानकारी SBI के पास है, तो SBI क्या करेगा, कार्ड नेटवर्क को मेरी सारी जानकारी दे देगा, जो मेरे कार्ड पर नेटवर्क लिखा होगा, जैसे वीजा लिखा होगा, या मास्टर क तो मेरी जानकारी दो लोगों के पास चली गई, पहला चला गया मेरे बैंक जिसमें मेरा खाता है, दूसरा ये जानकारी इनके पास चली गई, अब इनका नियम होता है कि ये जानकारी किसी से साजहा कर ही नहीं सकते है, अब क्या होगा, कि मान के चली मेरा SBI में पैसा था, हम चले गए आपका Central Bank of India में से पैसा निकालने के लिए तो Central Bank of India को मेरे बारे में पता ही नहीं है और वो direct SBI से पूछ नहीं सकता है और पूछेगा भी तो SBI इनको बताएगा नहीं काएगा मना कर देगा तुम भढ़का लेगा मेरा कस्टमर तो SBI अपनी जानकारी किसको दे रखा है काड नेटवर्क को मान के चली कि मेरे पास वीजा काड था तो मेरी जानकारी वीजा के पास भी थी तो Central Bank का ATM मेरे SBI मेरी जानकारी नहीं मांगेगा मेरे नेटवर्क से वीजा से मांगेगा और वीजा उसको प्रोवाइड करा देगा कि हाँ भया आदमी ठीक ठाक है पैसा इनके पास है आप इनका पैसा निकाल के दे दीजे तो अब आप समझ गया कि किसे भी बैंक से ATM दूसरे से निकल सकता है किस के माध्यम से कार्ड नेटवर्क के माध्यम से डाटा इन ही के पास और यही आपको OTP सेंड करते हैं कार्ड बना के भेशते हैं अलग-अलग सुविधाएं देते हैं आपका नंबर ब्लॉक करते हैं यह सब करते हैं इसके बदले में यही चार्ज लेते हैं लेकिन यह बताते नहीं है कि हम पांसो चौसर रुपिया सलाना आपसे चार्ज जो हम ले रहे ह। हम ले रहे हैं यह क्या करते हैं का्ड इसवर् बैंक को कहते हैं कि देख भयाव तोरा गरहाक है काड कर रहा हिसकर्द हार साल पांसो रुपिया कट लेना हमको पहुंचादेना स Look at है हर घर में एक और दुग एटीम है तो उतना कोरोड़ो रुपय यह तो कमा रहे है न पूरी दुनिया से कमा रहे हैं यह लोग इस तरह से काम होता है अब जैसे मान के चलिए हमारा हम पैसा निकाल लेगा पन्जाब नेशनल बैंक जो है हम जैसे इसमें अपना काड लगाएंगे तो यह जानकारी किससे मांगेगा उसको पता है किसे मांगेगा नेटवर्क मेरा सकता है यह कड नेटवर्क मेरा वीजा भी हो सकता है अब यह वीजा से कएगा कि पता करो कि अब बात आती है ृपे वीजा यह मास्टर काड इन में से वेस्ट कोन है यह US की कंपनी है, भारत में यह 50% market capture की हुई है, यह भी US की कंपनी है, भारत में लगबग 30% market capture की है, इसका काना है कि भाया हम आपका पैसा जो है, यह national भी दे सकते हैं और international भी दे सकते हैं, मतलब आप बिदेस में से भी पैसा निकलना चाहिएगा तो हम दे सकते हैं अब जब कि भारत ने अपना रूपे काड बनाया यह शुरुआत में केवल इंडिया में चल रहा था लेकिन रूपे काड में भी एक प्लेटीनम काड होता है रूपे का ही वह इंटरनेशनल भी चलता है तो अब तीनों इंटरने लोगों के माइन में भारत के लोग में स्वाफ करने की चंप बहुत ज्यादे होती देखिएगा कोई कार खरीदेगा तो कहीं जाएगा पईटने के लिए तो कार का चावी टेबल पर रख देगा वह यह नहीं बताएगा कि हम कार से लिए हैं चाविया देखाएगा बढ़ लोग बीदेश कभी नहीं जाते हैं लेकिना उनको बीजा चाहिए यहाँ पर अरे भाई वीजा आप लीजेगा तो हर महीने पास हर साल पास सो रूपया लेगा अलेके जाएगा अमरीका लेकर रखिये ना रूपे काद और आपको बहुत सौक है तो रूपे आप ले लिज खावे से कुछ नहीं होता सचाई छुप नहीं सकती बनावट के उसूलों से के खुसबू आ नहीं सकती कभी कागज के भूलों से तो अपने हाप को सो आप मत कीजिए सिंघहासन पर बैठने की कोशिस नहीं कीजिए खुद राजा बनिए जहां बईट हैंगे वहीं सिंघह जानकारी सेव करना मेरा नाम मोबाइल नंबर सेव करना आप अपने मोबाइल में सेव कर लेते हैं मेरा फोटो सेव करना था खीच के गैलरी में सेव कर लेते हैं लेकिन बहुत जादे चीज सेव करना है तो आप पेंडराइब में करते हैं उससे भी बढ़ा हो गया तो अब भारत सरकात ने 6 अपरेल 2019 को ही कह दिया था कि अब हम उसी कार्ड नेट वर्क चाहें वह वीजा हो रूपे हो रूपे तो इंडिया कहीं है या माश्टर कार्ड या कोई भी काड उसे भारत का डाटा भारत में ही रखना होगा उसे डाटा सेंटर भारत बनाना वहाँ वि पता है कि फलनिया के एकाउंट में 2 लाख है और किसी के एकाउंट में 2 करोड है वो कंपनी क्या करेगी अमेरिका को बेच देगी तो अमेरिका के परचार वाले क्या करेंगे उस व्यक्ति को Google या WhatsApp या Facebook या YouTube के थूँ दो लाख वाले को कम सथा कार का परचार दिखाएंगे हाई कार लिजिए उसको पता है कि सथा वाला अज इसके पास 2 करोड है उसको देखाएगा ये ले लिजिए आवडी लिजिए बीम डू लिजिए इससे फाइदा उसको हो जाएगा सारा खेल डाटा का चल रहा है आप Google आपे एक बर सरच कर लीजेगा कि हमको अलकडी का आलमारी आप देखिएगा तीन चार दिन तक आप को लकडी का आलमारी है कस घशल आता है किसड़ ऐगेमा मता का करना नेन चाहिए हम यह हमारी कंपनी ist को में 20,000 चाहिए आ butॉ सब के बाद सरकार ने कहा कि 22 जुलाई 2021 आज के दिन तक हो जाना चाहिए इस देट तक में भी Mastercard ने नहीं किया RBI ने कह दिया Mastercard अपने काड को इसू नहीं कर सकता है जितना इसू कर लिया है उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी Mastercard ने कर लेना भारत में इसा data building बना लेना सबको आपस में लिंक करके उसमें खुब अच्छा AC चलाके रख देना तो हम तुमें permission दे देंगे सब्सक्राइब आगया तो आप यह card वगरा समझ गे इसकी अलावे भी आप देगे तो banking में कापी टर्म्स होते हैं जैसे चेक भरने का तरीके में कैसे चेक होते हैं barrier check, cross check, account page check, order check यह economics के सवाल में CGL या SSC में एक question इससे पूछ देता है साथ ही पैसे transfer में देखेंगे आजकल UPI बहुत चलना है बैंक में जाएंगे पूछे करना है, RTGS करना है कि IMPS करना है, इसमें क्या अंतर होता है bank account में भी type देखेंगा, तो saving हो सकता है, current हो सकता है, recurring account जिसे RD करते है, fixed deposit जिसे FD करते है, demate account जिसमें share market खुलता है, NRI जो बाहर में काम करते हैं उनके लिए account, तो अलग-अलग account में क्या difference होते हैं, साथ ही आप देखेंगे, तो long term के लिए, जैसे बुढ़ापा में मान के जले पतो भागा दी, तो कहां से खाएगा, या इस सब चीज के लिए, एक होता है, प्रोविडेंट फंड, भविश्य के लिए रखा हुआ पैसा, तो प्रोविडेंट फंड के बारे में भी question पुछता है, अब इतना बड़ा वाड तो बोलिएगा, नहीं प्रोविडेंट प्रोविडेंट फंड, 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 इस सब को किसी आउन वीडियो में समझा देंगे आज आपको प्लास्टिक मनी यानि ATM, डेविट कार, क्रेडिट कार इस सब के बारे में समझ में आ गया होगा, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, जैहिन!